चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों, शुरू करने जा रहे हैं IUPAC नेम रिंग के लिए। आपकी क्लोज चेन के लिए हम स्टार्ट करेंगे IUPAC. बहुत ही इंटरेस्टिंग बनने जा रहे हैं और बहुत ही ईजी मसल के रख देंगे आप IUPAC. इसके बाद चाहे दुनिया जहान की आपके पास कोई भी IUPAC नेमिंग आ जाए, इस, इस is the fourth video on IUPAC और इसके बाद आप सारी की सारी IUPAC रिलेटेड रिंग या एलिसाइक्लिक कंपाउंड्स आप सबके सब आप उसको चुटकियों में कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग बनाने लाया हूँ आपके लिए मैं वीडियो और बहुत ही ईजी तरीके से हम इसको करने जा रहे हैं। ठीक है बच्चों, क्या होते हैं साइक्लिक कंपाउंड्स? ऐसे कार्बन की चेन जो कि क्लोज्ड हो, अगर अपने पेरिफेरी में अगर वो क्लोज्ड है तो हम उसको कहेंगे ये आपकी क्या है, क्लोज कार्बन चेन है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको ये बनाऊं, ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल का मतलब है कि आपके हर कोनों में आपके एक कार्बन है, तो ये है आपका क्लोज कार्बन चेन। ये बात पर ध्यान रखिएगा कि जो मिनिमम क्लोज कार्बन चेन होती है वो आपकी तीन कार्बन से स्टार्ट होती है। आप इथेन का क्लोज चेन नहीं बना सकते, दो कार्बन की close chain is not possible. The shortest chain which is possible of, uh, minimum number of carbon would be of three. Second हम बात करते हैं, ये चार कार्बन लगे हैं, अब इनका नाम कैसे लिखते हैं हम, देखिए इनका नाम लिखने का तरीका ये है कि आप इसके लिए आगे वर्ड हम लगाते हैं साइक्लो। अगर आपकी क्लोज चेन है उसके लिए हम वर्ड लगाते हैं साइक्लो। तो अगर हम इसकी बात करें तो ये बोलेगा मेरा नाम क्या है, तो है तो ये प्रोपेन, प्रोपेन है, तीन कार्बन की चेन है और सब सिंगल बॉन्ड है, और इसके आगे से हम एक वर्ड लगा लेते हैं साइक्लो। ये होता है इसका प्रीफिक्स नेम, हम इसको बोलते हैं प्रीफिक्स नेम। अब देखिए ये आपकी चार कार्बन की चेन है, देखो एक दो तीन चार, हर कॉर्नर में एक कार्बन है। चार कार्बन मतलब हो गया ब्यूटेन, सिंगल बॉन्ड है तो ब्यूटेन। आपका क्लोज चेन है यानी रिंग है, रिंग बोले या क्लोज चेन बोले एक ही बात है, तो हम वर्ड यूज करेंगे यहाँ पे आपका साइक्लो, साइक्लो ब्यूटेन। ठीक है, अगला देखिए मैंने ये बनाया, देखिए पांच कार्बन की चेन है, क्लोज्ड है, तो हम वर्ड यूज करेंगे साइक्लोपेंटेन। ठीक है बच्चों, अगला देख लें। अगला अगर मैं ये बनाऊं, देखिए इस बार तीन कार्बन की चेन है, लेकिन आपके पास जो बॉन्ड है वो डबल बॉन्ड है। डबल बॉन्ड का मतलब ईन, एल्कीन, एल्कीन के लिए हम वर्ड यूज करते हैं ई एन ई इन। तो बात तो वही है साइक्लो, वर्ड तो हम यूज करेंगे साइक्लो। तीन कार्बन की चेन है तो प्रॉप, डबल बॉन्ड है तो बाबा हम यूज करेंगे इन, साइक्लोप्रोपीन। ठीक है, अगला देखें, ये देखें डबल बॉन्ड आ गया, डबल बॉन्ड आ गया तो फिर से इन, इन आ गया हमारे पास इन, तो क्या बोलेंगे नाम बताओ, साइक्लो पेंट इन, साइक्लोपेंटीन। ठीक है, अगर मैं ये बना दूं, देखिए ये आपके पास छह कार्बन की चेन है, तो छह के लिए हम यूज करते हैं हेक्सा, तो साइक्लोहेक्सेन, तो ये है आपका साइक्लोहेक्सेन। वैसे देखिए सात कार्बन की चेन कैसे होगी, सात कार्बन की चेन आपके पास ये होगी, ये देखिए इसमें सेवन साइड्स हैं, इसमें आपके सेवन साइड्स है, तो हम इसको बोलेंगे हेप्टेन, इसका नाम लिखेंगे हम हेप्टेन। ठीक है, हेप्टेन।
तो इसके लिए भी हम वही रूल अप्लाई करते हैं जैसे हम स्ट्रेट चेन के लिए अप्लाई करते हैं। सपोज मैंने आपकी ये कही है आपके पास कोई क्लोज चेन है, यहाँ पे आपका कोई मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो आप नंबरिंग उसी ऑर्डर में करेंगे। आप इस तरीके से करेंगे जो भी आपके पास सब्स्टिट्यूएंट है उसको आप लोएस्ट नंबर दें। फॉर एग्जांपल अगर आपने इसमें नेमिंग करनी है, अगर इसकी आप पहले क्या करेंगे, नेमिंग करेंगे, सॉरी नंबरिंग करेंगे इसकी नेमिंग के लिए, तो आप कैसे नेमिंग करेंगे, नंबरिंग कहाँ से करेंगे, आप पहला नंबर इसको देंगे, सेकंड नंबर आप इसको देंगे, थर्ड इसको देंगे, फोर्थ इसको देंगे। तो नाम बोलो वीडियो, नाम बनेगा आपका, देखो वन पे मिथाइल, मिथाइल बोलेंगे, ठीक है, मिथाइल लगा है, कितने कार्बन की चेन है बेटा, साइक्लो, साइक्लो वर्ड यूज करेंगे, साइक्लो ब्यूटेन, चार कार्बन की चेन है तो वर्ड हम यूज करेंगे ब्यूटेन। नाम समझ में आया बेटू, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला देखें आप, C H three, C H three, इस बार आपके दो कार्बन लगे हैं, तो नाम कैसे करें वही देखो, आप इसको नंबर वन दे दें, इसको नंबर टू दे दें, इसको नंबर थ्री दे दें, इसको नंबर फोर दे, इसको नंबर फाइव। तो मिनिमम देंगे हम सब्स्टिट्यूएंट जो भी आपके ग्रुप लगे हैं, सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप जो भी आपके लगे हैं उसको हम देंगे मिनिमम ग्रुप। तो यहाँ पे आपके दो मिथाइल ग्रुप लगे हैं, यानी दो अल्काइल ग्रुप लगे हैं, तो दोनों को आप मिनिमम नंबर देंगे। तो नंबर वन इसको दे दिया, नंबर टू इसको दे दिया, यार कहीं से भी ले ले, यहाँ से ले ले, नहीं तो तेरी मर्जी तो तुम्हारी मर्जी चलेगी, आप कहीं से भी ले सकते हैं नंबरिंग, ठीक है। तो नाम कैसे लिखेंगे देखो, नाम लिखने का तरीका वही देखो, कहाँ का भी लगाया पोजीशन लिख लो, वन कॉमा टू, लिखना तो आता ही है ना आपको, अगर आपको नहीं आता तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो देख लें, प्रीवियस वीडियो मैंने देख ली, मैंने अपनी अपनी प्रीवियस वीडियो आपकी ऑलरेडी प्लेलिस्ट में डाली है IUPAC को लेके, तो आप वहाँ से रेस्ट पार्ट्स आप देख सकते हैं। उसके बाद आप चलिएगा फोर्थ पार्ट पे, ठीक है। तो नाम कैसे लिखेंगे, वन कॉमा टू। अब दो है मिथाइल, दो मिथाइल के लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं, दो के लिए बताओ ना नाम, हाँ दो के लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं डाई, दो के लिए हम यूज़ करेंगे डाई, डाई मिथाइल। अब क्लोज चेन है तो हम यूज़ करेंगे साइक्लो, साइक्लो पांच, पांच कार्बन की चेन है तो वर्ड यूज़ करते हैं पेंटेन। अब एन क्यों लगाया, इसको सिंगल बॉन्ड है तो एन लगाएंगे, साइक्लो पेंटेन, पेंटेन इसका नाम होया, ठीक है बच्चा लोग, ठीक है बच्चा। अगला नाम कैसे लिखेंगे देखो, अगला नाम लिख लें, देखिए पहले हम आपका स्ट्रक्चर बना लेते हैं, साइक्लिक कंपाउंड बना रहे हैं। एक आपका मैंने मिथाइल यहाँ पे लगा दिया सी एच थ्री, एक यहाँ पे लगा दिया सी एच थ्री, एक मैंने आपका लगा दिया इस पॉइंट पे, सपोज यहाँ पे लगा दिया मैंने, आप यहाँ पे ले लो सी एच थ्री। तो इस बार नेमिंग कैसे करें देख लें, अगर आपको देखना तो ये देखें, तो ये आपके पास कंपाउंड है, इसकी नेमिंग कैसे करेंगे। हम यहाँ पे तीन तीन है तो आप फंस रहे हैं, आप यहाँ से नंबरिंग करें चाहे आप यहाँ से करें, तो कहाँ से करें, तो याद रख लोकेंट रूल याद आया, लोकेंट रूल हम लगाएंगे। क्या बोलता है लोकेंट रूल? लोकेंट रूल ये बोलता है कि आप उस साइड से नंबरिंग करें जिस साइड से आपका सम क्या वाले लिस्ट पड़े, सारी पोजीशंस का को आप ऐड कर लें, सबकी मिथाइल पोजीशंस को आप ऐड कर लें, उसके बाद जो आपके पास मिनिमम आ रहा है उसी साइड से आप नंबरिंग करें। तो देखें अगर हम नंबरिंग करूँ, अगर मैं साइड से करूँ नंबरिंग सपोज, One two three four five. तो अगर मैं इन पोजीशन को ऐड करूँ, पहले पे मिल रहा है, फिर आपको दूसरे में मिल रहा है, फिर आपको चौथे में मिल रहा है, चार पाँच छः सात, तो यहाँ से सात पड़ रहा है आपका नंबर। अच्छा अगर मैं बाहर से करूँ, यहाँ से one two three four five, तो इस वाली पोजीशन को पहला मिल रहा है, इसको आपका तीसरा मिल रहा है और इसको आपको मिल रहा है चौथा। तो ऐड करो, चार तीन सात सौ और एक आठ, आठ बड़ा है तो ये वाला गलत हो गया। तो जो भी नंबरिंग करेंगे आप अंदर वाली करेंगे, यानी इसको आप नंबर वन देंगे, यानी इस वाले को, ये वाली अंदर वाली नंबरिंग सही है, बाहर वाली नंबरिंग आपकी गलत है। तो इसके अकॉर्डिंग नाम क्या बनेगा, देखो बच्चा लोग क्या लिखेगा नाम, देखो एक, हाँ एक तीन और सॉरी कहाँ का नंबरिंग आपने करी, वन टू और फोर, फर्स्ट सेकंड और फोर पे आपको मिल रहा है तीन मिथाइल ग्रुप मिल रहे हैं, तो one comma two comma four tri, tri word use करेंगे, ट्राई मतलब समझा तीन, तीन है तो ट्राई वर्ड यूज करेंगे, ट्राई मिथाइल, मिथाइल है बिडू, मिथाइल कितने कार्बन की चेन है आपकी, सिक्स कार्बन की चेन है, तो सिक्स है, क्लोज चेन है तो साइक्लो वर्ड यूज करेंगे, साइक्लो, हाँ पाँच कार्बन की जो साइक्लोपेंटेन, साइक्लोपेंटेन नाम हो गया। देख अगला देख बच्चा, ये देख कितना बढ़िया डायग्राम बना रहा हूं मैं, देख सी एच थ्री, क्या बोल रहे हैं सर, इससे अच्छा तो मैं डायग्राम बना लेता, सी टू एच फाइव, कोई बात नहीं बच्चों, गलत गंदा डायग्राम होता कोई बात नहीं। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवा, ऐसी नंबरिंग करेंगे आप, ठीक है। देखिए नाम क्या लिखेंगे फिर इसका, देखिए ये आपका इथाइल ग्रुप है और ये आपके दो मिथाइल ग्रुप है, तो नाम कैसे लिखेंगे बताओ, थ्री पे इथाइल, थ्री पे इथाइल। अच्छा फर्स्ट पोजीशन में आपके दो मिथाइल ग्रुप लगे हैं, तो क्या लिखेंगे, one comma one di methyl, one comma one di methyl, di methyl, कितने कार्बन की चेन है, छह कार्बन की चेन है, साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन, ठीक है। अगला कंपाउंड देखो बच्चों, अगला देखो, ये बना रहा हूं मैं आपके लिए, ये आपका यहाँ पे सी एच थ्री है, यहाँ पे आपका डबल बॉन्ड है। देखिए कैसे नाम लिखेंगे। अब इसका नाम देखो, तो प्रायोरिटी पहले कौन आएगा, डबल बॉन्ड को पहले दोगे आप या नंबरिंग करोगे या पहले सी एच थ्री को देखें, तो देखें या तो हमें पता है कि हम प्रायोरिटी पहले देते हैं, डबल बॉन्ड को देते हैं, यानी डबल बॉन्ड साइड से हम नंबरिंग करेंगे, तो नाम क्या मिलेगा देखो, one two three four five six और ये सातवां। तो बिड़ू ये क्या बनेगा आपका, मिथाइल, तो लिखेंगे फोर पे मिथाइल, फोर पे मिथाइल। कितने कार्बन की चेन है बच्चा, पाँच, छः कार्बन की चेन है, सॉरी सात कार्बन की चेन है, सात के लिए हम वर्ड यूज करते हैं हेप्टा, हेप्ट। एक पे डबल बॉन्ड है, फर्स्ट पोजीशन पे आपका डबल बॉन्ड है, और उससे पहले एक नाम और आएगा आपका, कहाँ पे हमने साइक्लो लगाना भूल गए, तो साइक्लो भी आएगा साथ में, साइक्लो मिथाइल साइक्लो। सात कार्बन की चेन है तो हम यूज करेंगे हेप्टा, हेप्ट हाँ फर्स्ट पोजीशन पे आपका डबल बॉन्ड है तो वन पे इन, या खाली इन भी लिख दें, या लिख दें फोर पे मिथाइल साइक्लोहेप्टीन लिख लें, या फोर पे मिथाइल साइक्लोहेप्ट वन पे इन लिख दें, तो दोनों ही नाम आपके सही हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला देखें बच्चा, अगला देखें, अगला कंपाउंड आपके पास ये है, ये आपका साइक्लोपेंटेन है, ये आपका पेंटेन की रिंग है, साइक्लिक रिंग है, और ये आपकी स्ट्रेट चेन है, ये आपकी छह कार्बन की चेन है। तो इसमें दिक्कत ये है कि आप किसको मेन चेन माने और किसको साइड चेन माने, क्योंकि आपके पास एक ये चेन है, ये आपकी क्लोज चेन है और ये आपकी स्ट्रेट चेन है, तो आपको मानना पड़ेगा एक को मेन चेन माने, तो मतलब दोनों में से पापा कौन है, बड़ा कौन है, जो पापा होगा वही क्या होगा आपका, ऐसा सफिक्स यूज होगा, वर्ड रूट यूज होगा। तो अगर हम देखें तो इन दोनों में कंपटीशन है, बड़ा कौन बड़ा कौन, तो बड़ा कौन है अगर आप देखें तो बड़ा देखें ये वाली चेन है आपकी, ये आपकी छह कार्बन की चेन है, ये वाली आपकी छह कार्बन की चेन है और ये आपकी पांच कार्बन की चेन है। तो पांच या छह में से बड़ा कौन, छह कार्बन की चेन, तो ये आपका पेरेंट चेन कहलाएगा, ये आपका क्या कहलाएगा, पेरेंट चेन। तो पेरेंट चेन है तो आप इसी में इसको वर्ड रूट मानेंगे, इसी को वर्ड रूट मानेंगे तो नंबरिंग कहाँ से करेंगे, इस में करेंगे, इसी में नंबरिंग करेंगे। तो नंबरिंग हम इसको मानेंगे, इसको हम साइड चेन मानेंगे, तो नंबरिंग यहाँ से स्टार्ट करें। सपोज मैं one two three four five six. अब देखो नाम कैसे लिखा जाएगा, नाम लिखने का तरीका ये है कि आप वन पे, वन पे आप देखो फर्स्ट पोजीशन में आपका क्या लिखा है, ये, ये, ये हो जाएगा आपका साइड चेन, ये बनेगा आपका साइड चेन और ये बनेगा आपका मेन चेन। ये जो चेन है ये आपकी बनेगी मेन चेन। अब मेन चेन है तो मेन चेन को बाद में लिखेंगे, तो पहले साइड चेन को निपटाते हैं। देखिए आपके फर्स्ट पोजीशन में लगा है आपका, आपके इस कार्बन की फर्स्ट पोजीशन में लगी है आपकी ये साइड चेन। तो वन पे हम वो वर्ड यूज करेंगे साइक्लो, कितने कार्बन की चेन है, पांच कार्बन की चेन, तो पेंट टी पेंट लिखेंगे। अब वाई एल लगाएंगे, अब क्योंकि चेन है साइड चेन है तो वाई एल लगाते हैं, तो पेंटाइल लिखेंगे हम वाई एल। ये समझाना वाई एल क्यों लगाया, वाई एल हम तब लगाएंगे जब ऐसा साइड चेन यूज हो रही है आपकी, ऐसा साइड चेन हम यूज कर रहे हैं तो वाई एल लगाते हैं। ठीक है, अब इसका नाम लिख लो, ये कितने कार्बन की चेन है आपकी, छह कार्बन की चेन है, तो हेक्सेन, हेक्सेन। इसी के बाद साइक्लोपेंटाइल के बाद हेक्सेन। अगला है बच्चा लोग आपके पास, देखिए अगला कंपाउंड मैंने आपके लिए बनाया। ठीक है बच्चा लोग, अगला आपके पास कंपाउंड ये है। तो अब यहाँ पे देखें, आपके पास देखें यहाँ भी पांच कार्बन की चेन है और ये भी पांच कार्बन की चेन है, तो किसको माने, ये आपकी क्लोज चेन है और ये आपकी स्ट्रेट चेन है, तो यहाँ पे हम किसको माने, तो अगर नंबर ऑफ कार्बन दोनों साइड सेम हो जाए, चेन में भी सेम हो जाए और क्लोज चेन में भी सेम हो जाए, स्ट्रेट चेन में भी सेम हो जाए और अगर क्लोज चेन में भी सेम हो जाए, तो इस कंडीशन में क्या करें। तो अगला रूल ये बोलता है आपसे कि अगर नंबर ऑफ कार्बन दोनों साइड सेम हो, अगर चेन में भी सेम हो, स्ट्रेट चेन में और क्लोज चेन दोनों में सेम हो, तो आप क्या मानेंगे, तो आप इसको मेन चेन मानेंगे, जो आपकी स्ट्रेट चेन है, सॉरी जो आपकी ये साइक्लिक रिंग है, इसको आप क्या मानेंगे, मेन चेन मानेंगे। तो रिंग को हम नंबरिंग करेंगे, तो हम रिंग को नंबरिंग करेंगे इस केस में। तो देखिए आप नंबरिंग कैसे करेंगे फिर, देखिए one two three four five, तो इसको मेन चेन माना तो फर्स्ट पोजीशन में लगी है आपकी ये साइड चेन। तो नाम कैसे लिखेंगे देखो, अब ये बन जाएगा आपका पेंटाइल, ये आपका पेंटेन है तो पेंटेन का हम वर्ड यूज करेंगे पेंटाइल, पेंटाइल, और इसके लिए वर्ड यूज करेंगे हम साइक्लोपेंटेन, साइक्लोपेंटेन। तो बच्चा लोग रूल आपको याद करने से रूल समझ में नहीं आता, आपको जितने आप क्वेश्चन बनाओगे याद करने से या लिखने से आपको रूल समझ में नहीं आएगा। जितने आप IUPAC के स्ट्रक्चर्स के आप खुद नेमिंग करोगे तो तब आपको रूल अच्छे से समझ में आएगा। तो पहली बात तो ये है, तो दिक्कत ये नहीं है कि आप रूल याद करें, आपके पास समस्या ये होनी चाहिए कि हम जितने कंपाउंड्स हमें मिले उन सबकी हम नंबरिंग जल्द से जल्द निपटा दें, ठीक है। तो उन सबके आप IUPAC नेम आप लिख लिख के आप प्रैक्टिस करें तो तभी आपको नंबरिंग अच्छे से आपके दिमाग में या आपके भेजे में बैठेगी। अगला कंपाउंड देखो, अगला कंपाउंड बना रहा हूँ मैं आपके लिए, आपका स्ट्रेट है C H, C H two, C H three, C H two, C H two, C H three. आपके पास ये चेन है, आपके पास ये चेन, एक और ले लो, चलो C H two, C H three. अगली चेन आपके पास ये है, तो इसमें कैसे नंबरिंग करें, इसमें कैसे नंबरिंग करें, तो नंबरिंग किसको मानेंगे आप देखो, यहाँ पे अगर देखें स्ट्रेट चेन पे आपके ज़्यादा नंबर ऑफ कार्बन है तो इसी को मेन चेन मानेंगे, तो यही आपकी बनेगी मेन चेन और ये बनेगी आपकी साइड चेन। तो मेन चेन है तो मेन चेन में हम नंबरिंग करते हैं, तो वही आपकी रूट वर्ड रूट मिलेगी। तो नंबरिंग करेंगे अगर हम one two three four five six seven, तो हम देखें थर्ड थर्ड पोजीशन में लिख रहा लग रहा है आपका सब्स्टिट्यूएंट, तो ये बनेगा आपका साइड चेन, ये साइड चेन है और ये आपकी मेन चेन है। तो नाम क्या लिखेंगे देखो, देखिए थ्री पे लग रहा है आपका, थ्री के लिए हम वर्ड यूज करेंगे इसके लिए साइक्लो, ब्रैकेट बना, ब्रैकेट में लिखेंगे, ठीक है हम इसका नाम साइक्लो। कितने कार्बन की चेन है, तीन चार कार्बन की चेन है, तो चार कार्बन के लिए हम वर्ड यूज करते हैं ब्यूटाइल, थ्री पे साइक्लो ब्यूटाइल। कितने आप कितने कार्बन, ये कितने कार्बन आपके पास, सेवन कार्बन है, सेवन कार्बन के लिए हम यूज करते हैं आपके लिए वर्ड हेप्टेन, हेप्टेन। होप सो बच्चों आपको समझ में आया। बच्चों अगर किसी भी चेन के पास, चाहे साइड चेन हो या आपके पास आ, कोई भी चेन है आपके पास, अगर आपके पास साइक्लिक चेन हो या स्ट्रेट चेन हो, दोनों में से अगर किसी के पास भी अगर फंक्शनल ग्रुप है तो आप उस चेन को मेन चेन मानेंगे, उस चेन को आप मेन चेन मानेंगे जिसमें आपका फंक्शनल ग्रुप होगा, और दूसरे वाले को अब हम ऐसा साइड चेन ट्रीट करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल हम इसको ले लेते हैं, ये आपका ब्यूटेन हो गया, साइक्लोब्यूटेन हो गया, ये आपका C H two, C H two O H है। तो देखिए इस बार दो चेन है आपके पास, एक तो चेन ये है, एक चेन ये है, एक स्ट्रेट चेन है आपके पास, साइक्लिक चेन है। तो साइक्लिक ग्रुप किसके पास है, सॉरी आपके पास फंक्शनल ग्रुप आपके किस पास है, स्ट्रेट चेन के पास है। तो स्ट्रेट चेन के पास फंक्शनल ग्रुप होने के होने की वजह से इसको हम क्या देंगे, प्रायोरिटी देंगे। तो हम जो मेन चेन मानेंगे इसी को मानेंगे, ये बनेगी हमारी मेन चेन और ये बनेगी हमारी साइड चेन, ठीक है। तो हम इसको नंबर देंगे वन कॉमा टू, और ये ऐसा यूज होगा ऐसा सब्स्टिट्यूएंट यानी साइड चेन। तो नाम कैसे लिखेंगे देखो, सेकंड पोजीशन पे लग रहा है, देखो सेकंड पोजीशन पे हमारा ये लग रहा है, ये चीज ये हमारी रिंग लग रही है। इस मेन चेन में सेकंड पोजीशन पे हमारी ये चेन लगी हुई है। तो कैसे नाम लेंगे देखो, टू पे cyclo butane, sorry butane word use करेंगे, ब्यूटाइल वर्ड यूज करेंगे इस बार हम, ब्यूटाइल, साइक्लो ब्यूटाइल, कितने कार्बन के, एक दो, दो कार्बन की चेन है तो हम इथेनॉल, इथेनॉल, समझ में आया। OH है ना, OH का हम सफिक्स वर्ड यूज करेंगे ऑल, और ये हमने इसका हम इसको हम ऐसा प्रीफिक्स यूज करेंगे साइक्लो ब्यूटाइल। क्यों करा, क्योंकि इसके पास क्या है, सबके बॉस हैं, बॉस यहाँ बैठे हुए हैं, तो ये बॉस हैं, तो जहां बॉस लिखेंगे उसी के हिसाब से आपकी नंबरिंग खड़ेगी, कि जहां हम खड़े हो जाते हैं लाइन वहीं से स्टार्ट हो जाती है। ठीक है बच्चे लोग, अगला करते हैं। देखिए देखो यहाँ पे अब देखो दो चेन है, एक ये चेन है, एक आपकी ये क्लोज चेन है। तो किसको नंबरिंग करें, फिर से इसको करेंगे नंबरिंग, क्योंकि डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड को हम पहले प्रायोरिटी देंगे। तो नंबरिंग देखो कैसे करेंगे, यहीं से नंबरिंग करेंगे फिर वन टू थ्री, क्योंकि यही आपकी मेन चेन बनेगी। तो मेन चेन आपको पहचाननी आनी चाहिए, तो मेन चेन बन गई, तो नाम लिखें, तो नाम क्या बनेगा बताओ। थर्ड पोजीशन में लगा है आपका इस बार, तो थ्री पे साइक्लो, साइक्लो कितने कार्बन की चेन है, तीन, तो प्रोपाइल, थ्री पे साइक्लो प्रोपाइल। हाँ अब देखें आगे, साइक्लोप्रोपाइल हमने वर्ड यूज करा। अब देखो कि आपका क्या है, कितने कार्बन की चेन है आपके, तीन कार्बन की चेन है, तो हम वर्ड यूज करेंगे प्रॉप, प्रॉप वन पे इन, प्रोपीन। ठीक है बच्चों, अगला देखते हैं, अगला अगले की नंबरिंग करते हैं। तो देखो इस बार फिर से आपको देखो C H C O H group आपका साइड चेन में लगा हुआ है, साइड चेन में लगा है तो आप इसीलिए आप इसी को नंबरिंग करेंगे one two three four, sorry straight chain में लगा हुआ है, स्ट्रेट चेन में हम इसी में नंबरिंग करेंगे। तो ये बनेगी आपकी साइड चेन और ये बनेगा आपका मेन चेन। तो साइड चेन की तरफ रीड करेंगे तो उसमें लिखेंगे फोर पे, फोर पे लिखेंगे हम साइक्लो, साइक्लोब्यूटाइल, फोर पे हम लिखेंगे साइक्लोब्यूटाइन। कितने कार्बन की चेन है आपकी, हाँ sorry pentyl, pentyl, sorry pentyl लिखेंगे हम, पेंटाइल। कितने कार्बन की चेन है, एक दो तीन चार, चार कार्बन की चेन है, तो हम यूज करेंगे ब्यूटेनोइक एसिड, क्योंकि सी ओ एच ग्रुप है, सी ओ एच के लिए हम यूज करते हैं ओइक एसिड। अगर मेरा पहला वीडियो नहीं देखा है आपका प्रायोरिटी टेबल का, तो आप पहले वो देख लें, उसमें मैंने आपको सबके नेमिंग बताए हैं कि आप किसी भी फंक्शनल ग्रुप को आप कैसे नेम करते हैं। अगला हमारा थर्ड है, थर्ड देखो, थर्ड ग्रुप है, इसके नेमिंग कैसे करें, इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, तो देखिए इसमें हम नेमिंग करेंगे, देखो ये वाला कंपाउंड है आपके पास, तो देखो इसमें फिर से देखो ये वाला आपको कीटोन ग्रुप लगा हुआ है आपका मेन फंक्शनल ग्रुप, तो यही है आपका फंक्शनल ग्रुप। तो one two three four five, और ये आपका बनेगा साइड चेन, ये आपका बनेगा साइड चेन। तो मेन चेन ये हो गया साइड चेन। तो नाम कैसे लिखेंगे, देखो पाँच पे, पाँच पे हमारा लिख रहा है क्या, हेप्टाइल, सेवन कार्बन की चेन है, देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात है, तो हेप्ट, हेप्टाइल, और हम वर्ड यूज करेंगे साइक्लो, साथ में फाइव पे साइक्लो, फाइव पे साइक्लो हेप्टाइल पेंट, थ्री पे आपका डबल बॉन्ड, थ्री पे इन आपका कीटोन ग्रुप है, तो कौन सी पोजीशन पे, सेकंड पोजीशन टू पे ओन, टू पे ओन। तो फाइव साइक्लोहेप्टाइल पेंट, थ्री पे इन, टू पे ओन, तो ये आपका नाम बनेगा इसका। अगला कंपाउंड आपके पास ये है। तो देखें अगर आपके पास कोई रिंग के साथ अगर आपके पास कोई आपका फंक्शनल ग्रुप लगा है, जैसे यहाँ पे सी एन ग्रुप लगा है, आपका नाइट्राइल ग्रुप लगा है, तो इस केस में आप इसका नाम लिखते हैं कुछ इस तरीके से, साइक्लोहेक्सेन कार्बो नाइट्राइल, नाइट्राइल। तो हम नाइट्राइल के आगे वर्ड यूज करते हैं कार्बो, तो इसको ये बोलते हैं, इसको ये इसका इंडिपेंडेंट नेम है, this is called its independent name. तो हम साइक्लोहेक्सेन कार्बोनाइट्राइल। ऐसी अगर आपके पास कोई और फंक्शनल ग्रुप, जैसे अगर आपके पास एल्डिहाइड ग्रुप लगा है तो हम लिखेंगे कार्बोएल्डिहाइड, आपका कार्बोक्सिलिक ग्रुप लगा है तो कार्बोक्सिलिक एसिड लिखेंगे, सी ओ एक्स ग्रुप लगा है तो हम बोलेंगे कार्बोनिल हैलाइड। तो मैं आपको प्रॉपरली आपको मैं नाम लिखवा देता हूँ उसके बाद, तो आप उसके अकॉर्डिंग इनके इंडिपेंडेंट नेम लिखते हैं अगर आपके पास कोई रिंग में अगर कोई आपका फंक्शनल ग्रुप लगा है, ठीक है। जो ये है आपके पास रूल, रूल बोलता है कि अगर आपके पास सी ओ एच ग्रुप है तो आप इसका पूरा इंडिपेंडेंट नेम यूज करेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड, तो कार्बो वर्ड लगाएंगे ओइक एसिड के आगे के लिए आगे हम कार्बो वर्ड लगाएंगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड लिखेंगे हम उसको। और सी ओ आर ग्रुप है तो हम बोलेंगे कार्बोक्सी अमाइड, अमाइड है ना, तो कार्बोक्सी लगाएंगे आगे से कार्बोक्सी अमाइड। सी एच ओ है तो हम लिखेंगे कार्बल्डिहाइड, सी एच ओ मतलब एल्डिहाइड, तो कार्बो वर्ड लगा के लगाएंगे तो carbaldehyde. C N carbonitrile, carbonitrile, C O X के लिए हम लिखेंगे carbohalide, carbonyl halide, sorry carbonyl halide, ठीक है। तो ये आपके कुछ टेबल्स हैं, तो आप होप सो आप इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीन पॉज कर, कर लीजिए और इसको आप किसी कॉपी या पेपर में नोट कर लीजिएगा, ठीक है। इसकी नेमिंग का, इसके इसका नाम अगर आपने नाम लिखना है तो क्या नाम लिखेंगे इसका, देख लो। तो साइक्लो वर्ड यूज करेंगे, साइक्लो, फिर इसका कार्बो वाला नाम, इसके लिए हम यूज करेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड, तो साइक्लोहेक्सेन, और लास्ट में सफिक्स में हम यूज करते हैं, ठीक है, सफिक्स में हम यूज करेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड। सेकंड है आपका ये, ये आपका इस बार एल्डिहाइड ग्रुप लगा है, तो हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे बताओ, साइक्लोपेंटेन, साइक्लोपेंटेन कार्बामाइड, कार्बामाइड, ठीक है बच्चों। अगला कंपाउंड लेते हैं आपके लिए, C H double bond C H C O O H, इसकी नेमिंग करनी है आपने, तो क्या नेमिंग करेंगे देखिए, तो देखिए आपका main functional group C O H है, सपोज मैं एक और लगा, चलो यहाँ पर मैं ओ एच लगा लेता हूँ, तो सी ओ एच है और दूसरा है आपका ओ एच। तो अगर आप देखें तो आप मेन चेन किसको मानेंगे इसमें, फिर आप फंस चुके हैं। तो आप इस बार आपकी स्ट्रेट चेन है और आपके पास क्लोज चेन है, क्लोज चेन में को माने स्ट्रेट आपकी मेन चेन या आपकी स्ट्रेट चेन को माने।
तो जिस साइड में आपका प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप लगा है, प्रिंसिपल मतलब जो प्रायोरिटी में पहले आता है, जो प्रायोरिटी टेबल में आपका पहले आता है, उसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप। जो प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है आप उसी को मेन चेन मानेंगे। तो दोनों में से अगर आप देखें प्रायोरिटी टेबल में आपका पहले सी ओ एच आता है, फिर आप में ये बनेगा सेकंड। तो ये आपका प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है, तो आप इसी को नेमिंग करेंगे वन टू थ्री, और ये ऐसा आपका साइड चेन यूज होगी। तो कैसे लिखेंगे नाम देखो, तो हम लिखेंगे थ्री पे, थर्ड पोजीशन में आपका साइक्लोवर्ड, थ्री पे। हाँ, अब देखो साइक्लो में भी आप इसमें, इसके बाद आप साइक्लिक कंपाउंड में फिर नेमिंग करेंगे क्योंकि आपका OH ग्रुप लगा हुआ है इस पॉइंट पे। तो जहाँ से आपकी रिंग अटैच्ड है उसी को आप पहला नंबर देंगे। जिस पॉइंट से आपकी स्ट्रेट चेन में आपकी, आपका जिस पॉइंट से आपका स्ट्रेट चेन अटैच्ड है विद दी साइक्लिक चेन, आप उसी को नंबर वन पॉइंट देंगे, इसको आप नंबर टू देंगे, इसको नंबर थ्री, इसको नंबर फोर, इसको नंबर फाइव, इसको नंबर सिक्स। तो इसमें भी देखें तो दो रिंग के अंदर भी आप फिर ने, आपने फिर नंबरिंग करी है। तो आप देखें थर्ड पोजीशन में आपका OH है, तो इसका हम वर्ड यूज करेंगे इसका प्रीफिक्स नेम। इस केस में हम इसका नाम वर्ड यूज करेंगे प्रीफिक्स नेम। तो इसका प्रीफिक्स नेम आपको पता है हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सी। तो थ्री पे हाइड्रोक्सी, साइक्लोहेक्सेन, साइक्लो, अब हेक्सेन वर्ड यूज करो, हेक्साइल वर्ड यूज करेंगे, साइक्लो हेक्साइल। कितने कार्बन की? तीन कार्बन की चेन है, तो तीन कार्बन के लिए हम वर्ड यूज करते हैं prop, prop C O H group लगा है और आपका डबल बॉन्ड है सेकंड पोजीशन में, प्रॉप टू पे इन, वन पे ओइक एसिड, वन पे ओइक एसिड। तो थ्री डैश ब्रैकेट थ्री पे हाइड्रोक्सी साइक्लोहेक्साइल प्रॉप टू पे इन, वन पे oic acid. This is your IUPAC name for this organic compound. अगला है बच्चा लोग आपके पास C H two C H O H C H two C H three. क्या नाम लिखेंगे इसका? देखिए, अब देखिए एक फंक्शनल ग्रुप आपके पास ये है, एक फंक्शनल ग्रुप आपके पास ये है। तो आपको पहले प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप पहचानना है। तो प्रिंसिपल कौन है? जो हेड है। तो दोनों का हेड कौन है? हेड में आपका OH पहले आता, सॉरी आपका, अ, सी डबल बॉन्ड हो, कीटोन ग्रुप आपका पहले आता है और बाद में आपका OH आता है। तो ये आपका प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है। तो ये बनेगी आपकी मेन चेन और ये पूरी बनेगी आपकी साइड चेन। तो साइड चेन के पास आपके पास OH है और इसके पास आपके पास प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है। तो आपकी रिंग बनेगी इस बार मेन चेन और स्ट्रेट चेन बनेगी आपकी साइड चेन। तो क्या नाम लिखेंगे इसका देखिए, तो आप नंबरिंग करें, अगर इसको आप फर्स्ट नंबर देंगे, इसको सेकंड, इसको थर्ड, इसको फोर्थ, इसको फिफ्थ। देखिए टू पे आपकी सही पूरी आपकी स्ट्रेट चेन लगी, तो टू पे हम वर्ड यूज़ करेंगे। अब तो, अब इसके अंदर फिर नंबरिंग करेंगे हम, तो क्योंकि आपका OH ग्रुप लगा है तो चेन के अंदर फिर नंबर वन टू थ्री फोर। तो टू पे हाइड्रोक्सी, टू पे हाइड्रोक्सी, तो टू पे हाइड्रोक्सी। कितने कार्बन की चेन है आपके पास? चार कार्बन की चेन, तो हम वर्ड यूज करेंगे ब्यूटाइल।
ब्यूटाइल, इसके लिए वर्ड यूज करेंगे cyclo, cyclo pent, C double bond O, ketone group है, कीटोन के लिए। अच्छा इसमें देखें आप कीटोन ग्रुप है तो कीटोन के लिए वर्ड क्या यूज करते हैं, ओन, तो ओन, वन पे ओन, पेंट वन पे one. This is your IUPAC name. अगला कंपाउंड देखें, ये आपके पास अगला है ये। तो इस केस में आप कैसे नंबरिंग करें, तो इस केस में आप इसको मानेंगे हम मेन, इसको हम मानेंगे ऐसा साइड चेन। अगर आपके पास दो आपके सेम सेम चेन अगर आपके पास लगी हुई है दोनों साइड, इसको हम बोलते हैं ब्रिज, ब्रिज कार्बन। तो ब्रिज बन रहा है ना आपके बीच में, एक बी के बीच में एक कार्बन है, तो ब्रिज कार्बन को हम मेन, मेन चेन का हिस्सा मानेंगे इस बार। तो हम वर्ड यूज करेंगे तो इसको हम साइड चेन मानेंगे, तो साइड चेन दो, तो di cyclo, di cyclo pentyl, pentyl word use करेंगे, और एक कार्बन है तो मीथेन, तो डाई साइक्लोपेंटाइल मीथेन। तो ब्रिज वाले में अगर आपके पास दोनों साइड सेम कार्बन है तो आप इसको आप मेन चेन मानेंगे, इसी, इसी कार्बन को आप मेन चेन मानेंगे, तो डाई साइक्लोपेंटाइल वन पे मीथेन। वैसे इसका नाम बताइए बच्चों। तो सेम यहाँ पे भी वही, तो क्या बोलेंगे इस बार, di, di cyclo, di cyclohexane, hexyl, sorry hexyl, hexyl methane, hexyl है, ठीक है, हेक्साइल वाई एल। इसका देखिए, इसका नाम क्या लिखेंगे, तो नेमिंग आप इसी में नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री, तो क्या नाम बनेगा देखो, तो नेमिंग उसको ना वन पे आपका एक ये आपका साइकिल, दो आपके अल्काइल, दो आपके साइक्लो, साइक्लो ग्रुप लगे हैं, तो हम यूज करेंगे वन कॉमा थ्री, दो हैं तो दो के लिए हम वर्ड यूज करेंगे di cyclo propyl propane, one comma three di cyclo propyl, di cyclo propyl propane. कुछ कंपाउंड्स और लाया हूँ मैं आपके लिए, तो इसमें नेमिंग करते हैं, स्टार्ट करते हैं पहले वाले से। तो देखिए यहाँ पे डबल बॉन्ड भी और फंक्शनल ग्रुप भी है, तो प्रायोरिटी ऑर्डर के अकॉर्डिंग डबल बॉन्ड को आप पहले नंबरिंग करेंगे, फिर आप करेंगे एन ओ टू को, तो नंबर वन, नंबर टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स। तो आप देखें थर्ड में आपका लगेगा नाइट्रो, तो नाइट्रो का हम वर्ड यूज करेंगे सफिक्स नेम जो कि है नाइट्रो, थ्री पे नाइट्रो, थ्री पे नाइट्रो, साइक्लो हेक्सेन है, हेक्स, अब फर्स्ट वन पे आपका इन है तो हेक्स वन पे इन, ठीक है। अगला करें, अगला है आपका ये C H three, C H three लगा आपका इस बार, यहाँ पे आपका डबल बॉन्ड भी है और सी एच थ्री भी है। तो रूल क्या है कि आप इस बार पहले आप किसको नंबरिंग पहले करेंगे, तो आप नंबरिंग यहीं से देख लो, तो यहाँ से आप डबल बॉन्ड को, ये डबल बॉन्ड वाले को करेंगे numbering one two three four five. तो क्या नाम लिखेंगे बताओ ये इसका, आप लिखेंगे वन पे मिथाइल, वन पे मिथाइल कितने कार्बन की चेन है, पाँच कार्बन की चेन, तो pent methyl pent cyclo, cyclo word use करेंगे हम, साइक्लो पेंट वन पे इन, साइक्लो पेंट वन पे इन। अगला है आपका C H three, C H three वाले को कैसे नंबरिंग करेंगे देखें बच्चों, number one, number two, number three, ऐसे नंबरिंग करेंगे इसको। तो नाम क्या बनेगा आपको देखिए, साइड टू पे मिथाइल, टू पे मिथाइल, कितने कार्बन की चेन है, तीन कार्बन की चेन, तो प्रॉप वन पे इन, तो साइक्लो भी लगाएं साथ में, साइक्लो प्रॉप वन पे इन, साइक्लो प्रॉप वन पे इन। फोर्थ है आपके पास बच्चों, देखिए फोर्थ, फोर्थ वाले को कैसे नंबरिंग करें, तो आप वही करेंगे, आप इसको मिनिमम देंगे वन टू थ्री फोर फाइव दिया आपने, तो कैसे लिखेंगे देखो, दो, दो आपके इस बार दो सी एच थ्री ग्रुप हैं, तो two comma three di methyl cyclo pent one पे इन, ये आपका नेमिंग नाम हो जाएगा, IUPAC नेम। तो ये आपका two comma four, four, four आएगा यहाँ पे, फोर्थ पोजीशन है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे टू कॉमा फोर, ना कि टू कॉमा थ्री, तो टू तो हो जाएगा नाम two comma four di methyl cyclo pent one पे इन। ठीक है बच्चों, ये आपके पास अगला कंपाउंड दिया है आपको। तो यहाँ पे देखें आपके सेम फंक्शनल ग्रुप है यहाँ भी और यहाँ भी, तो स्ट्रेट चेन और आपके क्लोज चेन दोनों में आपके पास अगर सेम फंक्शनल ग्रुप आ जाए तो आप फिर फंस जाएंगे। तो आप इस बार आप किसको नंबर करेंगे, तो आप नंबरिंग उस चेन को करेंगे जिसमें आपके मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन है। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन इसमें है, तो आप इसी को आप मेन चेन मानेंगे और इसको आप साइड चेन मानेंगे। तो मेन चेन ये आपकी मेन चेन कहलाएगी और ये आपकी साइड चेन बनेगी। तो मेन चेन में हम नंबरिंग करें one two three four five six seven, और ये बनेगी आपकी साइड चेन। तो साइड चेन में इसे नंबरिंग करेंगे one two three four five six. तो क्या नाम लिखेंगे देखो, सेवेंथ पोजीशन में आपने आपका लगा है साइक्लिक ग्रुप, तो सेवन, सेवन के अंदर भी आपकी फिर नंबरिंग हुई है। सेकंड पोजीशन में हम का आपका लगा है अल्कोहल ग्रुप, अल्कोहल का हम यहाँ पे इसका प्रीफिक्स नेम वर्ड यूज करेंगे हाइड्रोक्सी, इसका हम यहाँ पे prefix name hydroxy word use करेंगे। तो हाइड्रोक्सी वर्ड यूज करेंगे तो आपके देखो क्या आपका नंबर, आपका नेमिंग क्या बनेगी, सेवन पे के अंदर आपने टू पे hydroxy, hydroxy cyclo hexyl साइक्लो हेक्साइल हेप्टेन टू पे ऑल, सेकंड पे आपका ऑल। हेप्टेन सेवन कार्बन की चेन है, हेप्टेन टू पे ol. Hope so you get this point. Second compound आपके पास ये है, तो इसमें आप देखें, अब इसमें किसको आप मेन चेन माने, तो आप देखें फिर से यहाँ पे आपके पास पाँच कार्बन की चेन है और यहाँ पे आपके पास दो कार्बन की चेन है। तो हम इस बार आपके फंक्शनल ग्रुप देखें, दोनों साइड सेम है, दोनों साइड आपके पास सेम फंक्शनल ग्रुप है, तो आप इसको मेन चेन मानेंगे, इसको आप ऐसा साइड चेन मानेंगे क्योंकि इसमें ज़्यादा नंबर ऑफ कार्बन आइटम्स हैं आपके। तो हम नंबरिंग करेंगे इसको ना वन टू थ्री फोर फाइव। तो नाम क्या लिखेंगे देखिए, थ्री पे आपका लगा है, ये आपका हो जाएगा साइड चेन और ये बनेगी आपकी मेन चेन। तो नाम कैसे लिखेंगे, थ्री, इसके अंदर भी वन टू करके आप नेमिंग करेंगे, तो टू पे फॉर्माइल, टू पे फॉर्माइल, इसका हम प्रीफिक्स नेम यूज करेंगे। इसका प्रीफिक्स नेम एल्डिहाइड का प्रीफिक्स नेम होता है आपका फॉर्माइल, फॉर्माइल इथेनाइल साइक्लो हेप्टेनॉल। यहाँ पे हम O L heptanol N O heptenon heptanal sorry heptanal, हम हम वो यूज करेंगे हेप्टेनल एन एल। एल्डिहाइड के लिए हम इसका सफिक्स नेम होता है अल, तो हेप्टेनल। ठीक है बच्चों, अगला देखें तो इसमें आपके इस बार दो दो फंक्शनल ग्रुप हैं, तो आप कैसे नेमिंग करेंगे इसमें, तो इसमें नेमिंग आप करेंगे पहले प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप पहचानेंगे, जो प्रिंसिपल है उसका ऐसा सफिक्स यूज होगा और जो आपका सेकेंडरी है उसको हम उसका ऐसा प्रीफिक्स नेम यूज करेंगे। तो one two three four five, C S priority table में पहले आता तो हमने पहले इसको नंबरिंग करी, तो क्या बनेगा आपका, इसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं कीटो, तो टू पे कीटो, प्रीफिक्स नेम है इसका कीटो साइक्लो पेंटेनोइक एसिड, तो ओइक एसिड लगा हमने, ये आपका ओइक एसिड, वन पे ओइक एसिड बोले या पेंटेनोइक एसिड बोले एक ही बात है। सेकंड देखें हम, सेकंड आपका ये है, तो इसका ना, इसका नाम कैसे लिखेंगे हम, हाँ इसकी नेमिंग हम करेंगे, देखिए का वन टू सॉरी वन, आप टू यहाँ पे देंगे वन टू थ्री फोर, तो देखिए आप फोर पे आपके दो मिथाइल ग्रुप हैं, तो four comma four di methyl cyclo bu but two पे इन, ब्यूट टू पे इन, वन पे कीटोन के लिए हम वर्ड्स करेंगे एन ओन सॉरी ओन, तो वन पे ओन, तो आपको बन जाएगा four comma four di methyl cyclo but two पे इन वन पे one. This is your IUPAC name. अगला है बच्चों आपके पास बेंजीन के साथ अगर आपके पास कोई साइक्लिक या क्लोज चेन लगी है तो इसमें कैसे नाम करेंगे, तो इसका नाम हमेशा हम लास्ट में लिखेंगे। बेंजीन का नाम हमेशा हम ऐसा सफिक्स नेम यूज करेंगे बेंजीन, और आगे इसका नाम ऐसा हम, ऐसा इसको हम यूज करेंगे हेक्साइल नेम, तो साइक्लो हेक्साइल बेंजीन। तो वैसे अगर बेंजीन के साथ अगर चार कार्बन की चेन है तो हम लिखेंगे साइक्लोब्यूटाइल बेंजीन, या साइकिल तीन कार्बन की तो साइक्लोप्रोपाइल बेंजीन, पाँच कार्बन की है तो साइक्लोपेंटाइल बेंजीन। तो अगला कंपाउंड आपके पास ये है बच्चों, तो इसमें आपको नेमिंग करनी है। तो अब देखिए इसमें नंबर ऑफ कार्बन सेम है, इसमें तो इसमें और इसमें आपका अगर डिफरेंस है तो आप किसको नंबरिंग पहले करेंगे, तो इसमें आप नंबरिंग इसको, इसमें आप किसको, इसको मैं आप इसको साइड से साइड चेन यूज़ करेंगे, इस वाली चेन को ऐसा साइड चेन यूज़ करेंगे, इसमें आपके नंबर ऑफ कार्बन कम है, इसमें नंबर ऑफ कार्बन ज़्यादा है, तो आप क्या लेना इसका नाम बनेगा टू, सेकंड पोजीशन पे आपकी चेन लगी है, तो प्रॉप टू पे ऑल, वन पे वाई एल, वन पे वाई एल, तो फर्स्ट पोजीशन में लगा है ना आपका, वन पे वाई एल लगा, लगा रहे हैं आप। और ये कितने कार्बन की चेन आपके, छः कार्बन की, तो हम इसके लिए वर्ड यूज करेंगे cyclo, cyclo hex, hexane one पे ऑल, तो ये आपका नाम बनेगा। ठीक है बच्चों, इनके नेमिंग करते हैं, कुछ कंपाउंड्स दे रखे हैं मैंने आपको। तो नंबरिंग कैसे करेंगे, तो ये आपका मेन चेन का ये पार्ट यही बनेगा आपका, ये आपको नंबरिंग प्रायोरिटी में वन नंबर देंगे इसको, इसको सेकंड, इसको थर्ड, इसको फोर्थ, इसको फिफ्थ, इसको सिक्स। तो नाम लिखेंगे, क्या लिखेंगे इसका, सेकंड टू पे ऑक्सो, कीटोन के लिए हम वर्ड यूज करते हैं ऑक्सो, इसका prefix name oxo cyclo hex, cyclo hex one पे कार्बोक्सिलिक एसिड। तो मैंने अभी आपको बताया कि इनका हम इंडिपेंडेंट नेम यूज करते हैं, ऐसा कार्बोक्सिलिक एसिड हम पूरा नाम लिखेंगे इसका। सेकंड है आपके पास ये, तो देखिए इसको, इसमें आप कैसे नेमिंग करेंगे, तो नंबर हम वन इसको ही देंगे, इसको आप नंबर वन देंगे, इसको आप नंबर टू देंगे, तो नाम लिखेंगे आपका साइक्लो हेक्स टू पे इन वन पे ऑल। थर्ड है आपके पास, इसका नाम कैसे लिखें आप इस वाले का, तो देखिए यहाँ पे आपके पास तीन तीन आपके फंक्शनल ग्रुप लगे हैं, तो नंबरिंग प्रायोरिटी ऑर्डर ये बोलती है कि आप नंबर वन आप इसको दो, फिर इसको दो, फिर इसको दो, फिर आपका चौथा, पांचवा, फिर ये आपका छठा। तो लिखेंगे आप टू पे क्लोरो, थ्री पे मिथाइल, साइक्लो हेक्स, थ्री पे इन, वन पे ऑल। नोट कर लीजिए स्क्रीन पॉज करके कैसे करेंगे हम। तो नंबर वन इसको देंगे, number two, number three, number four, number five, number six. तो सेकंड पोजीशन में आपका इथाइल, इथाइल ग्रुप लगा है, तो इसके लिए हम you word, तो वाई एल वर्ड यूज करेंगे इसके लिए फिर से हम, तो टू पे इथिनाइल, इथिनाइल, थ्री पे मिथाइल, थ्री पे आपका मिथाइल लगा है, थ्री पे मिथाइल, साइक्लो हेक्स हेक्स हेक्सेन है। अब हेक्सेन है, अब देखो थर्ड और फर्स्ट पोजीशन में आपका क्या है, थर्ड और फर्स्ट पोजीशन में आपका डबल बॉन्ड है, तो हम लिखेंगे hexa one comma three di ene. तो two ethynyl three methyl cyclohexane one comma three diene, hexa one comma three diene. Second है आपके पास, इसके बाद आपके पास दो क्लोज रिंग है, तो आपको भी इसमें पहचाननी पड़ेगी कौन आपकी सबसे ज़्यादा कार्बन की चेन है, तो उसी को आप मेन चेन मानेंगे। तो ज़्यादा कार्बन की चेन आपकी ये वाली है हेक्सेन, इसमें आपके छः कार्बन है, तो हम इसका नाम लिखेंगे cyclo propyl cyclohexane, cyclohexane. Similarly यहाँ पे देखें आप, यहाँ पे आपके पास दोनों का number same number of, of carbon की चेन है, तो आप किसी का भी नाम लिख लीजिए, किसी को भी मेन चेन मान लीजिए, किसी को भी आप साइड चेन मान लीजिए, इसमें आप फ्री हैं। तो इसको हम लिखेंगे cyclo pentyl cyclopentane, cyclopentane. तो this is the whole video on your IUPAC। इसके बाद आप सारी नेमिंग बना सकते हैं। तो आप जितने आप क्वेश्चंस करें IUPAC के उतने कम हैं। ठीक है, थैंक यू।